साथियों, संतों को हमारे हाँ अक्सर बहते जल की तरह बताया जाता है, क्योंकि संत न कभी विचार से रुखते हैं, न कभी व्यहवार से थमते हैं, अनवरत प्रवा और अनवरत प्रयास ही संतों का जीवन होता है, एक सामान्य भारती के लिए ये माइने नहीं रखता, कि इन संतों का जन्मस्थान क्या है, उसके लिए कोई भी सच्चा संत उसका अपना होता है, उसकी आस्ता और संस्कृतिता प्रतिनिदी होता है, इसलिए हमारे संतों ने हजारों वर्षों से एक भारत, स्रिष्ट भारत की भावना का पोशन किया है, सत्यसाई बाबा भी आंदर प्रदेश के पुट परति में जन्में, लेकिन उनके मानने वाले, उनके चाहने वाले दुनिया के हर कोने में है, आज देश के हर क्षेत्र में सत्यसाई से जुड़े स्थान और आश्रम भी है, हर भाशा, हर रितिरिवाद के लोग प्रसांती निलियम से एक मिशन के तहट जुड़े हैं, यही भारत की वो चेत्रा है, जो भारत को एक सुत्र में पिरोती है, इसे अमर बनाती है,